हेलो फ्रेंट्स स्वागत है आपका हमारे चैनल में फ्रेंट्स आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे कि जब किसी सुहागन इस्त्री की मृत्ति हो जाती है तो उसके अंतिम संसकार से पहले उसका 16 शिंगार क्यों किया जाता है वीडियो शुरू करने से पहले फ्रेंट्स आपसे एक रिक्वेश्ट है अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सस्क्राइब नहीं किया है तो प्लीज हमारे चैनल को सस्क्राइब कर लिजे अगर आप एक सुहागिन होने के महत्तों को नहीं समस्ते हैं तो आप किसी भी विद्वा इस्ट्री से पूझ सकते हैं कि उसे अपने सुहाग होने के बाद किन किन्चनोतियों का सामना करना पड़ा है लेकिन धार्मिक शास्त्रों में गंथों की माने तो यदि किसी विवाहित इस्तरी की मृत्यू सुहागन के रूप में होती है तो उसे बहुत ही सौभागिशाली माना जाता है इसलिए फ्रेंट्स आपने भी देखा होगा कि एक सुहागन इस्तरी की मृत्यू हो जाने के बाद उसके शौव को सोला शिंगार से सुजदित करके ही विदा किया जाता है ये तो थी सौभागिश की बात लेकिन फ्रेंट्स क्या आपने कभी सोचा है ऐसा करने के पीछे का वास्त्विक और धार्मिक कारण क्या है आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे फ्रेंट्स क्या आप जानते हैं कि चंद्रमा की सोला कलाओं के अभाओं में पुरुष कभी भी पूर्नी रूप से पुरुष नहीं हो सकता बिलकुल उसी प्रकार सोला शिंगार के अभाओं में नारी का सरूब भी अधूरा माना गया है हमारे चार वेदों में से एक रिग वेद में भी इसोला शिंगारों को साफ सब्दों में सौ भागे के साथ जोड़ा गया है लेकिन फ्रेंड्स आज की इस वीडियों में हम उन तथों को उजागर करने जा रहे हैं जो एक विवाहिस इस्त्री के म्रत्यू के पस्चा सोला शिंगार करने के पीछे के धार में तथों को इश्पष्ट करते हैं फ्रेंड्स आपको उन तथों को जानने से पहले इन सोला शिंगार के महत्यों को समझना बहुत जरूरी है जिन्हें जानकर ही आपको एक इस्त्री के त्याग, इसमरण, प्रेम और शक्ती का एहसास होगा तो फ्रेंड्स आईए जानते हैं इनके महत्तों को पुरानी कथा के माध्यम से फ्रेंड्स राजकुमारी सीता के विवाह के आउसर पर उनका शिंगार किया जा रहा था तभी उनके मन में एक जिग्यासा उठी कि आखिरकार नारियों का सोला शिंगार क्यों किया जाता है उन्होंने वहाँ उपस्तित अपनी मा राणी सुनैना से पूछा कि मा सुहागिन इस्त्री के लिए सोला शिंगार करना क्यों जरूरी होता है इस पर राणी सुनैना ने कहा जिस प्रकार चंद्रमा की सोला कलाओं पूरुष के लिए निर्धारित की गई है ठीक उसी प्रकार नारियों के लिए सोला शिंगार निर्धारित किये गए है और यही सोला शिंगार नारी के संपूर रूप के गोतक भी है बिना सुहाग के एक सुहागिन इस्त्री का जीवन अधूरा माना जाता है सुहाग की निशानिया सुहागिन इस्त्री के लिए बहुत ही जरूरी है इसलिए विवाह के पश्चात सुहागिन इस्त्रियां 16 शिंगार करती है इन 16 शिंगारों में हर एक शिंगार का अपना अलग महत्तो बताया गया है फ्रेंड्स इनी महत्यों को ध्यान में रत्ते हुए एक विवाहित इस्त्री की मृत्यों के पश्चात उसका इन सभी 16 आभूशनों से शिंगहार किया जाता है ताकि उसे अगले जनम में भी सुहागिन ही मृत्यों होने का सौभाग्य प्राप्त हो सके फ्रेंड्स हिंदू समाज में महिलाओं को लेकर कई गुण बाते कही गई हैं लेकिन केवल धार्मिक द्रश्टिकोर से ही नहीं बलकि वैग्यानिक द्रश्टिकोर से भी देखे तो इन 16 शिंगहार का अपना महत्यों बताया गया है जो आपके स्वास के लिए लाबकारी होता है तो फ्रेंड्स उम्मीद करते हैं आप ये समझ गये होंगे कि सुहागिन इस तरीकी म्रत्ति हो जाने पर उसका 16 शिंगहार क्यों किया जाता है उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो प्लीज वीडियो को लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियो की नॉटिफिकेशन आप सबको मिलती रहे थैंक यू